NEET परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर जो देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, इस बीच अब सरकार ने UGC-NET की परीक्षा रद्द कर दी है। इधर NEET परीक्षा के मामले में सरकार ने बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई से रिपोर्ट भी मांगी है, जिसके आधार पर अब कार्रवाई की जाएगी। तो NTA ने ये परीक्षा आयोजित करवाई थी 18 जून को, लेकिन 19 जून को ही एक दिन बाद इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। परीक्षा रद्द हो चुकी है। CBI इस मामले की जांच करेगी। NTA ने कल NET की परीक्षा रद्द करने का ऐलान किया। 18 जून को परीक्षा आयोजित की गई थी और कल परीक्षा के बारे में गृह मंत्रालय के national cyber crime threat analytics unit से इनपुट्स मिले थे। केंद्र ने इसकी जांच CBI को सौंप दी है। अब नए सिरे से परीक्षा होगी। नया एग्जाम शेड्यूल अलग से शेयर किया जाएगा। आपको बता दें, 18 जून को हुई NET की इस परीक्षा में 9 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स बैठे हुए थे। 317 शहरों के 1205 केंद्रों पर यह परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसे अब रद्द कर दिया गया है। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की तरफ से सोशल मीडिया एक्स पर एक संदेश जारी किया गया। उसमें लिखा गया कि सरकार परीक्षाओं की सही तरीके से कराने और छात्रों के हितों की रक्षा को सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। शिक्षा मंत्रालय ने फैसला किया है कि गृह मंत्रालय के तहत भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के इनपुट के आधार पर UGC-NET June 2024 परीक्षा रद्द कर दी जाएगी। पहली नजर में ऐसा लगता है कि परीक्षा की विश्वसनीयता से समझौता किया गया है। नए सिरे से परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसकी अलग से जानकारी दी जाएगी। मामले की गहन जांच के लिए ये मामला CBI को सौंपा जा रहा है। इसी मामले पर हमारे सहयोगी प्रशांत हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रशांत, अब परीक्षा तो रद्द हो चुकी है, लेकिन अब छात्र पूछ रहे हैं कि अगली परीक्षा कब तक होगी?
जी बिल्कुल, यही सबसे बड़ा सवाल है। जिस कल जब इस बात की घोषणा की गई कि परीक्षा रद्द की जा रही है, उसी में ये बताया गया कि जल्द ही इसकी परीक्षा दोबारा ली जाएगी सभी छात्रों के लिए। हालांकि इसकी मोडालिटीज़ क्या होगी, कब ये परीक्षा आयोजित की जाएगी, क्या परीक्षार्थियों को अलग से आवेदन करना पड़ेगा, फीस फिर से भरनी होगी, इन सब बातों की जानकारी अभी नहीं दी गई है। मंत्रालय की ओर से सिर्फ इतना क्या कहा गया है कि जल्द ही दोबारा परीक्षा करवाई।
होगी, परीक्षा होगी उसकी विश्वसनीयता कैसे बहाल की जाए, छात्रों का जो भरोसा है वो फिर से कैसे बहाल किया जाए। तो ये असल चुनौती होगी NTA के लिए, क्योंकि इस पर अब देखिए सियासत भी काफ़ी तेज़ हो गई है। आज UGC-NET के छात्रों से तो नहीं, लेकिन ऐसी चर्चा है कि राहुल गांधी जो NEET के परीक्षार्थी हैं उनसे आज मिल सकते हैं। हालांकि कब और कहाँ मिलेंगे, कितने बजे मिलेंगे, इस पर अभी कुछ स्थिति साफ नहीं है, लेकिन ऐसी चर्चा काफ़ी ज़ोरों से है कि राहुल गांधी इस मामले पर NEET के छात्रों से आज मिल सकते हैं। तो इस पूरे मामले पर कल जब से UGC-NET की परीक्षा रद्द करने की सूचना दी गई तो प्रियंका गांधी हो या कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हो, सबने सरकार पर निशाना साधा और शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की जवाबदेही तय करने की मांग की गई है। तो अब ये मामला सियासत भी इस पर काफ़ी हो रही है, मामला तूल पकड़ रहा है। तो अब NTA को पहले तो कब परीक्षा होगी ये विद्यार्थियों को बताना होगा, क्यों ये परीक्षा रद्द की गई ये भी बताना होगा, और जल्द से जल्द ये परीक्षा हो और उस परीक्षा पर भरोसा हो छात्रों को, ये भी सुनिश्चित करना होगा NTA को।
Prashant, मेरा यही सवाल था आपसे कि अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया क्यों रद्द की गई है ये परीक्षा।
नहीं, देखिए, अभी तक जो जानकारी है वो उसी प्रेस रिलीज के माध्यम से है जो कल रात को जारी किया गया था शिक्षा मंत्रालय की तरफ से। उसमें ये साफ लिखा हुआ था कि गृह मंत्रालय के तहत जो एंटी साइबर सेल एजेंसी काम करती है उसने कुछ इनपुट दिए और उसी के आधार पर परीक्षा रद्द करके ताबड़तोड़ तुरंत हरकत में आते हुए इस पूरे मामले की जांच CBI को सौंप दी गई है। जो प्रेस रिलीज के वर्डिंग्स थे उससे ये साफ है कि पेपर लीक का ही मामला लगता है, उसी के चलते ये परीक्षा रद्द की गई है। लेकिन सवाल ये भी है कि ये जो परीक्षा थी ये ऑफलाइन परीक्षा थी, ये इंटरनेट या कंप्यूटर के माध्यम से परीक्षा नहीं ली गई थी। परीक्षा केंद्र पर जाकर पेपर और पेन के के जरिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के आधार पर ये परीक्षा विद्यार्थियों ने दी थी। तो ऐसे में साइबर सेल किस तरह से इस पूरे मामले में आती है? क्या पेपर लीक के अलावा भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, कुछ और भी कहीं अनियमितता या धांधली हुई है या कुछ और इनपुट मिला है? इन सब बातों की जानकारी CBI जांच के बाद ही पता चल पाएगी। इसके बारे में अभी और कोई जानकारी नहीं दी गई, लेकिन प्रथम दृष्टया यही लगता है कि पेपर लीक की वजह से ही ये जो परीक्षा है वो रद्द की गई है।
बिल्कुल, लेकिन सवाल अभी भी बरकरार है कि क्या पेपर लीक ही एक रीज़न हो सकता है, क्योंकि कल जब हमने ये ट्वीट पढ़ा उनका तो उसमें बताया गया कि गड़बड़ी हुई है, लेकिन ये क्लियर नहीं किया गया है। साथ ही ये भी एक बात है कि अभी तक कोई शिकायत पेपर लीक की NET Exam के बारे में नहीं की गई है। एक ही दिन पहले ये परीक्षा हुई थी।
नहीं, देखिए, इस मामले में आपको थोड़ा सा सरकार की तरफ से भी सोचना होगा कि अगर NEET परीक्षा में जो मेडिकल छात्रों की जो शिकायत थी और जो मामला Supreme Court में चल रहा है, उसमें सरकार से लगातार ये मांग की जा रही है कि परीक्षा रद्द की जाए, उसकी जांच करवाई जाए CBI से जो अनियमितता या जो पेपर लीक हुआ है, और दोबारा परीक्षा करवाई जाए। उस पर सरकार की देरी पर कई सरकार की काफ़ी आलोचना हो रही है, मामला कोर्ट में है, तो वहाँ पर सरकार की ओर से देरी की जा रही है। यहाँ पर अगर सरकार को ऐसी सूचना मिली, हालांकि ये बहुत दुखद है क्योंकि सभी छात्र तैयारी करके इतनी भीषण गर्मी में जाकर सबने एग्जाम दिया और उनको ऐसी सूचना मिलती है कि परीक्षा रद्द हो गया, लेकिन अगर सरकार को कोई सूचना मिलती है तो आगे चलकर छीछालेदर हो, सरकार की फजीहत हो, उस छात्रों का भरोसा उठे, उससे तो बेहतर है कि तुरंत सूचना मिलते ही, गड़बड़ी की सूचना मिलते ही कम से कम मामला CBI को सौंप दिया गया है।
हम्म।
तो सरकार के लिए, NTA के लिए, सरकार के लिए बहुत मुश्किल समय है कि एक तरफ अगर रद्द नहीं करे तो उसकी आलोचना होगी, रद्द कर दे तो उसकी आलोचना होगी।
बिल्कुल।
अब ये सरकार को देखना होगा कि किस तरह से भरोसा बहाल किया जाए।